Hello everyone, welcome to this video. आज हम लोग इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं weekly current affairs of first August से लेकर के एट्थ अगस्त तक। और इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिए, इसमें वीकली करंट अफेयर क्विज भी है लास्ट में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं with the current affairs. But अगर बिफोर दैट अगर आपने हमारा इंस्टाग्राम पेज अब तक अगर फॉलो नहीं किया है तो फटाफट कर लीजिए ताकि आपको डेली बेसिस पे एग्जाम अपडेट्स भी मिल सके और आप क्विज भी सॉल्व कर पाओ। स्टार्ट करते हैं पहली इंपॉर्टेंट न्यूज से कि प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी को कॉन्फर किया गया with the Lokmanya Tilak national award. ये अवार्ड उन्हें जो है वो पुणे में दिया गया उनके remarkable contributions in the progress of the country के लिए। ये अवार्ड उन्हें दिया गया दीपक तिलक जो प्रेसिडेंट है तिलक स्मारक मंदिर ट्रस्ट के, उनके द्वारा। अब ये जो तिलक स्मारक मंदिर ट्रस्ट है इसको फाइंड किया गया था 1983 में और हर साल फर्स्ट अगस्त को ये प्रेजेंट किया जाता है लोकमान्य तिलक जी की डेथ एनिवर्सरी पे उन इंडिविजुअल्स को जिन्होंने रिमार्केबल कॉन्ट्रीब्यूशंस किया है नेशन के डेवलपमेंट में। नेक्स्ट न्यूज है, इसरो ने इंजेक्ट किया Chandrayaan three into the translunar orbit. बहुत बड़ा अचीवमेंट है ये कि इंडिया का जो थर्ड लूनार एक्सप्लोरेशन मिशन है चंद्रयान थ्री, अब इसने एक इंपॉर्टेंट अकम्प्लिशमेंट जो है वो हासिल कर ली है। मून के स्फीयर में इन्फ्लुएंस में वो एंटर कर चुका है। सक्सेसफुल एंट्री थी और ये पॉसिबल हुआ because of the translunar injection जो एग्जीक्यूट किया गया था इसरो के द्वारा। स्पेसक्राफ्ट एक्सपेक्टेड है कि वो मून के सरफेस पे टच करेगा ट्वेंटी थर्ड अगस्त को फाइव फोर्टी सेवन पी एम को। ये एक बहुत बड़ी अचीवमेंट होगी इसरो के ऑनगोइंग एडवांसमेंट लूनार एक्सप्लोरेशन में और साइंटिफिक डिस्कवरीज में। नेक्स्ट न्यूज है, पार्लियामेंट ने पास कर दिया एक ऐसा बिल जो अब से अलाउ करेगा प्राइवेट सेक्टर्स को माइन, लिथियम और अदर एटॉमिक मिनरल्स को एक्सट्रैक्ट करने के लिए। अगेन ये डिसीजन जो एक हिस्टोरिक डिसीजन है, ये मूव लिया गया है ताकि डोमेस्टिक एक्सप्लोरेशन को इंक्रीज किया जा सके और जो वाइटल मिनरल्स है उनका प्रोडक्शन बढ़े, साथ ही साथ एक्सपांड किया जा सके कंपनीज को जो इन रिसोर्सेज के ऊपर रिलाई करती है। नेक्स्ट न्यूज है, इंडियन पोस्टल डिपार्टमेंट ने एक बड़ा इनिशिएटिव लिया है टू सेलिब्रेट द हर घर तिरंगा। अब जैसे कि हम सब जानते हैं कि इंडिया अपना 75 इयर्स ऑफ इंडिपेंडेंस सेलिब्रेट कर रहा है, तो इसी चीज को मद्देनजर रखते हुए इंडियन पोस्टल डिपार्टमेंट ने एक इनिशिएटिव स्टार्ट किया कि वो नेशनल फ्लैग जो है वो सेल करेंगे अप्रोक्सीमेट 1.60 लाख पोस्ट ऑफिसेस में। अब ये इनिशिएटिव जो है वो एम कर रहा है कि जो हमारा ट्राई कलर फ्लैग है, जो हमारे देश का प्राइड है, वो सारे शॉपकीपर्स तक पहुंचाया जाए और सबके दिलों में पेट्रियोटिज्म जो है वो जाग जाए।
पाँच करोड़ लोगों से ज्यादा लास्ट ईयर लोगों ने पार्टिसिपेट किया था जब एक इनिशिएटिव पोस्टल डिपार्टमेंट ने किया था जहाँ पे लोगों को सेल्फीज जो है अपलोड करनी थी ट्राई कलर फ्लैग जो है अपने ऊपर लगाकर। तो ये एक सक्सेसफुल जो है हम बोल सकते हैं इनिशिएटिव था, इसीलिए ये ईयर भी ऐसा ही एक इनिशिएटिव पोस्टल डिपार्टमेंट के द्वारा लिया गया है। नेक्स्ट न्यूज है वर्ल्ड आर्चरी चैंपियनशिप 2023 में इंडिया जो है हिस्टोरिकली एक बना दिया है, हिस्ट्री क्रिएट कर दिया है और गोल्ड मेडल जीत लिया है। इंडिया की जो वुमेन कंपाउंड आर्चरी टीम है, यहाँ पे इन्होंने वर्ल्ड आर्चरी चैंपियनशिप जो बर्लिन दैट इज जर्मनी में हुई थी उसमें गोल्ड जीत लिया है। ये इंडिया का पहला गोल्ड मेडल है इस चैंपियनशिप में। एंड साथ ही साथ अगर हम देखें तो इसमें आज तक कोई भी तरीके का मेडल इंडिया ने नहीं जीता है। नेक्स्ट है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने इंट्रोड्यूस किया AYUSH visa category for the foreign nationals जो सीक कर रहे हैं मेडिकल ट्रीटमेंट इंडिया में। ये डिसीजन लिया गया है मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स के द्वारा, जिसने एक आयुष वीजा फॉरेन नेशनल्स के लिए इशू किया ताकि ट्रीटमेंट जो है लोगों को मिल सके। इंडियन सिस्टम्स ऑफ मेडिसिन जैसे कि थेराप्यूटिक केयर हो गया, वेलनेस होगा, योगा होगा, अगर जैसे ये सारी चीजों से अगर लोगों का ट्रीटमेंट हो सकता है तो फॉरेनर्स को वीजा जो है वो मिल जाएगा। एक new chapter that is chapter 11A AYUSH visa इसको ऐड किया गया है वीजा मैनुअल आफ्टर चैप्टर 11 में मेडिकल वीजा के बारे में जो डील करता है कि किस तरीके से इंडियन मेडिकल सिस्टम्स के अंडर लोगों का ट्रीटमेंट हो सकता है। अब ये जो टर्म है आयुष, ये एक एक्रोनिम है for the Ayurveda, yoga, naturopathy, Unani, Siddha and homeopathy. Next news है prime minister Narendra Modi ji lay down करने वाले हैं foundation stone for the revamping of 508 railway station. Main aim ये है कि जो हमारे देश का इंफ्रास्ट्रक्चर है उसे हम किस तरीके से रीडेवलप कर सके, फैसिलिटीज को पैसेंजर्स के लिए किस तरीके से इम्प्रूव कर सके। तो ये डिसीजन लिया गया है अमृत भारत स्कीम के तहत, जहां पे गवर्नमेंट ने ऑलमोस्ट 1309 स्टेशंस को रिवैम्प करने का जो है प्लान किया है, बट करंटली 508 स्टेशंस को जो है रिवैम्पिंग का अप्रूवल मिल चुका है। 24 रेलवे स्टेशन 10 स्टेट्स में ऐसे होंगे जो रीडेवलप किए जाएंगे इस अमृत भारत स्कीम के तहत। ऑलमोस्ट 1813 करोड़ रुपीस सिर्फ अलोकेट किए गए हैं CST terminus, that is Chhatrapati Shivaji Maharaj terminus जो maharashtra मुंबई में है। ये हाईएस्ट अलोकेशन इसको मिला है अमंग द 24 रेलवे स्टेशन। और ये स्टेशन जो है एक यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट भी है जहाँ पे, अ, पैसेंजर्स का ट्रैवलिंग बहुत ज्यादा होता है। एंड अपार्ट फ्रॉम दैट ये मेन एम ये भी है कि किस तरीके से हम हमारे इंफ्रास्ट्रक्चर को और बेहतरीन कर सकें। अब आ जाते हैं क्विज के ऊपर। आज का पहला क्वेश्चन है, प्राइमरी टारगेट ऑडियंस कौन सी है of the Ullas, that is the Nav Bharat Sashaktra Karyakram. Correct answer है सिटीजन्स जिनकी एज 15 एंड अबाव है और जिन्होंने अपनी फॉर्मल स्कूलिंग मिस आउट कर दी है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्राइमरी ऑब्जेक्टिव क्या है of the corporate डेप्ट market redevelopment fund? Correct answer है इन्वेस्टमेंट्स को परचेज करना एंड साथ ही साथ कॉर्पोरेट डेप्ट सिक्योरिटीज जो मार्केट कंडीशंस की वजह से स्ट्रेस में आ जाती है तो उन्हें अच्छे से ऑपरेट करना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा ऐसा स्टेट है इंडिया में जिसमें लार्जेस्ट टाइगर पॉपुलेशन है? करेक्ट आंसर है मध्य प्रदेश। नेक्स्ट ऐसा क्वेश्चन है, द फर्स्ट गुड्स ट्रेन जो कैरी करने वाला है एसेंशियल आइटम्स, ये ऑपरेट किया जाएगा कौन से स्टेट में? इसका करेक्ट आंसर है मणिपुर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what is the current director general of the World Trade Organization? किसको अपॉइंट किया गया है? करेक्ट आंसर है Ngozi Okonjo Iweala. नेक्स्ट क्वेश्चन है, what was the total number of income tax returns जो फाइल किए गए थे फॉर द एनुअल ईयर 23-24 टिल 31 जुलाई 2023, जो लास्ट डेट था आईटीआर फाइल करने का? करेक्ट आंसर है 6.77 करोड़। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डैश इज द विवाद से विश्वास 2.0। अब ये क्या है? ये एक डिस्प्यूट रेजोल्यूशन स्कीम है फॉर द कॉन्ट्रैक्चुअल डिस्प्यूट्स जिसमें गवर्नमेंट इन्वॉल्व है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, until when can import consignments of the laptop, tablets and personal computers be cleared without a license? Correct answer है अक्टूबर 31st, 2023. नेक्स्ट क्वेश्चन है, ट्रिपल ए क्रेडिट रेटिंग, इसका सिग्निफिकेंस क्या है? करेक्ट आंसर है ये एक हाईएस्ट रेटिंग है जो इंडिकेट करता है कि जो कंपनी है या जो ऑर्गेनाइजेशन है उसके पास एक स्ट्रॉन्ग एबिलिटी है कि वो डेब्ट्स को रीपे कर सके। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फॉक्सकॉन का लार्जेस्ट प्लांट इंडिया में कहाँ पे लोकेटेड है? करेक्ट आंसर है Chennai, Tamil Nadu. So that's it guys, do like this video and subscribe to our channel for the weekly current affairs. साथ ही साथ वी आर कोचिंग क्लासेस जो law, MBA एंड बैंकिंग के लिए आपको कोचिंग प्रोवाइड करते हैं। हमारे कोचिंग सेंटर्स डोंबिवली, घाटकोपर, दादर में सिचुएटेड है। आप इन नंबर्स में से हमें कॉन्टैक्ट कर सकते हैं।